हेलो एवरीवन, आज हम लोग बीएससी ऑर्गेनिक Chemistry में फिनॉल यूनिट के अंदर डिस्कस करने वाले हैं electrophilic substitution reaction in phenol. ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि Electrophilic substitution reaction क्या होता है। किसी भी मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रोफाइल के द्वारा जो सब्स्टिट्यूशन होता है उसको क्या बोलते हैं, Electrophilic substitution reaction. मैंने यहाँ पर बेंजीन का एग्जाम्पल दिया है, फिनॉल का एग्जाम्पल दिया है, और ये पोजीशन कौन सी है, ऑर्थो पोजीशन, ठीक है, और ये कौन सी है, मेटा पोजीशन, और ये कौन सी है, पैरा पोजीशन, और ये कौन सी, मेटा, और यहाँ पर भी ऑर्थो, ठीक है। तो ये ऑर्थो पोजीशन है, ये पैरा पोजीशन है, और ये मेटा पोजीशन है। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रोफाइल है, हम मैंने इसको ई पॉजिटिव, ई पॉजिटिव से डिनोट किया है। तो इलेक्ट्रोफाइल ने, ने क्या किया है कि ऑर्थो पोजीशन पर अपना सब्स्टिट्यूट हो गया है, हाइड्रोजन को वहाँ से सब्स्टिट्यूट कर दिया है, ठीक है, और पैरा पोजीशन पर भी हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट कर दिया है। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, Electrophilic substitution reaction. इलेक्ट्रोफाइल ने क्या करा, सब्स्टिट्यूट किया, किसको किया, हाइड्रोजन को, और कौन सी पोजीशन पर, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर। आखिरकार इलेक्ट्रोफाइल ने ऑर्थो और पैरा पोजीशन से ही हाइड्रोजन को क्यों सब्स्टिट्यूट किया, मेटा पोजीशन से क्यों सब्स्टिट्यूट नहीं किया, हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर पूरी की पूरी थ्योरी लिखी है जो आपके एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी है, तो आप लोग इसको याद भी कर सकते हैं। देखो होता क्या है, रेजोनेंस अगर आपको आता है तो रेजोनेंस के थ्रू हम लोग इसको ईजिली समझ सकते हैं। तो रेजोनेंस में जो ये ओ एच होता है, सॉरी जो फिनॉल में जो ओ एच होता है, ये क्या होता है, ये होता है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग, क्योंकि इसके पास लोन पेयर है और लोन पेयर क्या है, कंजुगेशन में है बेंजीन के या डबल बॉन्ड के, ठीक है। तो यहाँ पर बोल सकते हैं लोन पेयर सिंगल डबल, तो कंजुगेशन है। तो उससे क्या होता है कि जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है किसकी तरफ, बेंजीन की तरफ। तो यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। और क्योंकि इलेक्ट्रॉन डोनेट कौन कर रहा है, ऑक्सीजन डोनेट कर रहा है, तो ऑक्सीजन पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज, ये दिखा रखा मैंने। और ये जो पाई बॉन्ड, अंदर का जो पाई बॉन्ड है, क्योंकि ये वीक बॉन्ड होता है, तो ये यहाँ से ब्रेक हो गया, यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पर शिफ्ट हो गया। तो यहाँ पर हमको क्या लग रहा है, नेगेटिव जैसा लग रहा है, ठीक है। मतलब कि ऑर्थो पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा आ गई, ज़्यादा हो गई है। अब जो नेगेटिव है अंदर वाला, ये बाहर, सॉरी जो बाहर वाला नेगेटिव है ये अंदर जाएगा और यहाँ और इसके और इसके बीच में डबल बॉन्ड बना देगा, वो यहाँ पर दिखा रखा है, ठीक है। उस टाइम क्या होगा कि ये पाई बॉन्ड है, ये ब्रेक होगा और यहाँ पर बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर भी क्या आ गया, एक नेगेटिव यहाँ पर भी आ गया है, ठीक है। ये अंदर जाएगा, अब जैसे ही अंदर जाएगा तो यहाँ पर डबल बॉन्ड बन जाएगा इसके और इसके बीच में, और यहाँ पर नेगेटिव आ गया, ठीक है। तो आप लोग इसको गौर से देखो, इसमें क्या हो रहा है, ऑर्थो पोजीशन पर क्या आ रहा है, नेगेटिव चार्ज, पैरा पोजीशन पर क्या आ रहा है, नेगेटिव चार्ज, ठीक है। ऑर्थो पोजीशन पर क्या आ रहा है, नेगेटिव चार्ज। तो मेटा पोजीशन पर कहीं पर भी नेगेटिव नहीं आया है। ये मेटा पोजीशन पर किसी भी रेजोनेंस स्ट्रक्चर में आप देख लो, मेटा पोजीशन पर कोई भी नेगेटिव चार्ज नहीं आया है। इसका मतलब क्या है, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन का घनत्व ज़्यादा है, यानी इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कैसा होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। और जो इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल पर चार्ज कैसा होता है, मैंने बोला पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज कभी भी वहीं पर जुड़ता है या वहीं पर सब्स्टिट्यूट होता है जहाँ पर क्या होगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। तो इसलिए ऑर्थो और पैरा पोजीशन से हाइड्रोजन को निकाल के इलेक्ट्रोफाइल सब्स्टिट्यूट हुआ है, क्योंकि ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर क्या है, नेगेटिव चार्ज आया है।
ठीक है? तो आप समझ लो कि फिनॉल में ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर क्या होता है? इलेक्ट्रोफाइल का सब्स्टिट्यूशन होता है। इसलिए हम लोग क्योंकि ओ OH की प्रेजेंस में ओ OH जुड़ा है ओ OH की प्रेजेंस में इलेक्ट्रोफाइल का सब्स्टिट्यूशन ऑर्थो और पैरा पर हो रहा है, इसलिए हम लोग ओ OH को क्या बोलते हैं? ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग। इसका मतलब कि ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रोफाइल सब्स्टिट्यूट होगा, मतलब ओ OH क्या है, इलेक्ट्रोफाइल को सब्स्टिट्यूट करेगा या डायरेक्ट करेगा ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर। इसलिए जो फिनॉल है उसको क्या बोलते हैं? ऑर्थो, फिनॉल में जो ओ OH है उसको क्या बोलते हैं? ऑर्थो पैरा डायरेक्टर, ठीक है। यहाँ पर भी समझ सकते हैं, ये एग्जाम्पल दे रखा है मैंने, देखो डेल्टा नेगेटिव है, नेगेटिव कैसे आया आपने ऊपर देखा है नेगेटिव, देखो यहाँ पर भी नेगेटिव है, ये वाला नेगेटिव यहाँ पर दिखा दिया मैंने, डेल्टा नेगेटिव, यहाँ पर डेल्टा नेगेटिव, और इलेक्ट्रोफाइल वहीं पर जुड़ता है जहाँ पर पॉजिटिव चार्ज होता है, जहाँ पर नेगेटिव चार्ज होता है। तो यहाँ पर भी जुड़ सकता है, यहाँ पर भी जुड़ सकता है, और चाहे तो यहाँ पर भी जुड़ सकता है। ऑर्थो वाली पोजीशन दोनों क्या होती है, इक्विवेलेंट होती है, इसलिए एक ही प्रोडक्ट दिखा रखा है, ठीक है। तो हमको ये समझ में आ गया कि इलेक्ट्रोफाइल का जो सब्स्टिट्यूशन होगा फिनॉल में वो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर होगा, ठीक है। अब हम इसके कुछ जो कुछ कॉमन एग्जांपल्स होते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के, वो डिस्कस करेंगे। तो जो सबसे पहले एग्जांपल है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का वो है हेलोजिनेशन, ठीक है। हेलोजन जुड़ेगा, हेलोजन यानी इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा, ऑर्थो और पैरा पर जुड़ेगा। तो देखो यहाँ पर क्या है, जब हमने फिनॉल की रिएक्शन किसके साथ कराई, एक्वस ब्रोमीन वाटर के साथ, ठीक है। याद रखना यहाँ पर जो सॉल्वेंट लिया है वो एच टू लिया है। तो यहाँ पर क्या होगा, ऑर्थो और पैरा और ऑर्थो पोजीशन पर क्या होगा, यहाँ से छः बी आर है, छः बी आर में से तीन बी आर पर पॉजिटिव चार्ज होगा, वो पॉजिटिव चार्ज वाले बी आर कहाँ पर जुड़ेंगे, जहाँ पर नेगेटिव आया था, ऑर्थो और पैरा पर आया था, ठीक है। तो तीन के तीन इकट्ठा क्या होगा, यहाँ पर भी जुड़ेगा एक बी आर, एक बी आर यहाँ पर, एक बी आर यहाँ पर, क्योंकि यहाँ से एक एस भी तो निकला होगा, जिस जगह पर बी आर जुड़ा है ये वहाँ पर एक एस था पहले, ठीक है। तो वहाँ से एक एस निकला तो एच बी आर बाहर, यहाँ से भी एच, एच बी आर बाहर, तो थ्री एच बी आर बाहर भी हो जाता है, ठीक है। पर याद रखना है कि किसकी प्रेजेंस में करा, किसके साथ, किसके साथ ब्रोमिनेशन कर रखा है हमने, एक्वस ब्रोमीन के साथ, ठीक है। यहाँ ऐसा बोल सकते हैं ब्रोमीन वाटर के साथ, सॉल्वेंट वाटर लिया है तो क्या बनता है, two four six tri bromophenol का वाइट प्रेसिपिटेट बनता है, ठीक है, इसको याद रखना है। अब देखो हमने ब्रोमिनेशन अभी तो हमने क्या करा, ब्रोमीन वाटर के साथ करा है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इस वाटर की जगह सॉल्वेंट सी एस टू भी ले सकते हैं, कार्बन डाइसल्फाइड या कार्बन टेट्राक्लोराइड भी ले सकते हैं। तो उस केस में क्या होगा कि एक ही मतलब कि एक ही प्रोडक्ट, जैसे यहाँ पर एक ही प्रोडक्ट बना है वो एक ही प्रोडक्ट नहीं बनेगा, ठीक है, ऑर्थो वाला अलग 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 से बनेगा और पैरा वाला अलग से बनेगा। पर याद रखना ये क्या है, ये है नॉन पोलर सॉल्वेंट, ठीक है, इनकी प्रेजेंस में ये बनी है ऑर्थो और पैरा, और इसमें भी जो पैरा होता है वो होता है मेजर प्रोडक्ट, ये आप याद रखना है। नाइट्रेशन में भी क्या है, अगर हम लोग नाइट्रेशन कराएं डाइल्यूट एच एन ओ थ्री के साथ, तो यहाँ पर से एक इलेक्ट्रोफाइल बनता है, क्या बनता है, H N O two positive, ठीक है।
अगर आपको Electrophilic substitution reaction के ये मैकेनिज्म आपको पता नहीं है, मैकेनिज्म आपको नहीं आता है कहाँ से इलेक्ट्रोफाइल बना है, कैसे बना है करके, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने halogenation, sulphonation, nitration, Friedel Crafts alkylation या एसाइलेशन दोनों सबकी सब मैकेनिज्म मैंने डिस्कस की है, ठीक है। यहाँ से एक इलेक्ट्रोफाइल बनता है एनओ टू पॉजिटिव, वो ऑर्थो और पैरा पर जुड़ेगा, एक बार ऑर्थो और पैरा पर, ठीक है। पर कब कराया, जब डाइल्यूट एच एन ओ थ्री के साथ कराया तब रिएक्शन। अगर मैं कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराऊँ, कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराऊंगा तो क्या होगा कि यहाँ से तीन के तीन एन ओ टू बनेंगे, एन ओ टू इलेक्ट्रोफाइल बनेंगे, वो ऑर्थो पर भी जुड़ेंगे, पैरा पर भी और ऑर्थो पर भी, यानी two four six tri nitrophenol बन जाता है, पिक्रिक उसको बोलते हैं कॉमनली पिक्रिक एसिड। तो याद क्या रखना, dilute H N O three, H N O three के साथ रिएक्शन कराएंगे तो ऑर्थो और पैरा प्रोडक्ट बनता है। अगर हम कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ करेंगे तो two four six tri nitrophenol बन जाएगा, मतलब तीन के तीन नाइट्रो एक ही मॉलिक्यूल में जुड़ जाएंगे। तो थर्ड है सल्फोनेशन। सल्फोनेशन में भी दो टाइप का है, वो टेम्परेचर डिपेंड करता, वो टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। अगर हम लोग लो टेम्परेचर पर सल्फोनेशन कराएंगे तो उसमें क्या बनेगा, ऑर्थो फिनॉल सल्फोनिक एसिड, ये मेजर प्रोडक्ट के तौर पर बनता है, ठीक है। अगर हम हाई टेम्परेचर पर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर रिएक्शन कराएं तो फिर पैरा प्रोडक्ट प्रोडोमिनेंट होता है, यानी पैरा प्रोडक्ट क्या होगा, मेजर अमाउंट में बनेगा, ठीक है, ये आप याद रखना। अब लास्ट जो है वो है Friedel Craft reaction. Friedel Craft reaction दो टाइप की होती है। फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, मैंने सिर्फ यहाँ पर एल्काइलेशन डिस्कस किया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक इलेक्ट्रोफाइल बनता है सी एस थ्री पॉजिटिव, ठीक है, और इस पर क्या होगा नेगेटिव। तो C S three positive electrophile बनेगा तो कौन सी पोजीशन पर जुड़ेगा, बहुत सिंपल है, कहाँ पर, ऑर्थो पर, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव आया था, एक बार पैरा पर, क्योंकि यहाँ पर भी क्या था, नेगेटिव आया था। आपने अभी रेजोनेंस स्ट्रक्चर में इसको देखा है, ठीक है। इसको बोलते हैं ऑर्थोक्रेसोल या टू मेथिल फिनॉल भी कह सकते हैं, इसको पैराक्रेसोल या फोर मेथिल फिनॉल भी कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गई हमारी electrophilic substitution reaction in phenol.